स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बताने वाली हूँ class 11th physics full paper त्रैमासिक परीक्षा का समझ लीजिए। और इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बताऊंगी कि कौन-कौन से आपके ऑब्जेक्टिव आएंगे और कौन-कौन से प्रश्न आएंगे, तो इस वीडियो में बनी रहिएगा। उससे पहले अगर आप में से कोई भी चैनल पर नया है तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, आगे आप लोगों को जो भी वीडियोस मैं दूंगी मिल जाएगी। एंड इसके सॉल्यूशंस के लिए तो करना ही पड़ेगा सब्सक्राइब। बाकी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कुछ क्वेश्चंस जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका एग्जामिनेशन होगा इसमें आप लोगों के लिए कुछ अलग पैटर्न है, जैसे कि आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे बत्तीस अंक के, उनकी वीडियोस आपको मिल जाएगी। तो मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो दे दूंगी जब इसके क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। उससे पहले कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं, थ्योरिकल क्वेश्चन एंड कुछ व्यंजक हैं, वो देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत उदाहरण सह समझाइए। तो आपको बता दें ऊर्जा संरक्षण, तो ऊर्जा को ना तो नष्ट किया जा सकता है ना ही उसको उत्पन्न किया जा सकता है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को पूरे सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवा दूंगी, ताकि जो जो आप पर नहीं बनता है तो वो आप कमेंट में बताइएगा, बाकी पूरे सॉल्यूशन देने की हम कोशिश करेंगे। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन, न्यूटन के द्वितीय नियम का गणितीय व्यंजक। तो यहाँ पे आप लोगों को बता दें कुछ न्यूटन के गति के नियम जो हैं वो हटा दिए गए हैं। एफ बराबर एम ए वाला इसमें आपको सिद्ध करना पड़ेगा, एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन कहेंगे, जिसको सेवन क्वेश्चन दिया गया है, क्या है, विलगित नियम। तो यहाँ पे एक गलती ये है, निकाय है, यहाँ पे क्या है, विलगित निकाय, ठीक है। तो आपको नियम की जगह क्या कर लेना है, निकाय कर लेना है, ताकि आप लोग यहाँ पे देखिए कंफ्यूज मत होइएगा। विलगित नियम नहीं होता, विलगित निकाय है। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे एट, घर्षण गुणांक से आप क्या समझती हैं। तो आपने चैप्टर टू का एक क्वेश्चन है तो इसको आप लोग देखिएगा, ठीक है। चैप्टर टू है आपका जो उसमें। उसके बाद बल युग्म से क्या तात्पर्य है, बल युग्म आघूर्ण का सूत्र लिखिए। मतलब टाउ बराबर क्या होता है, आप लोगों को पता होगा कि टाउ बराबर एक सूत्र निकलता है जो कि बल युग्म का सूत्र होता है, तो उसको आप लोग देखिएगा बल युग्म से क्या तात्पर्य। यही क्वेश्चन आपको वार्षिक परीक्षा तक देखने को मिलेगा, बल युग्म मोस्ट इंपोर्टेंट है। रोलर को धकेलने की अपेक्षा खींचना आसान होता है, गति की गणना चित्रों की सहायता से कथन की पुष्टि कीजिए। तो ये क्वेश्चन है आपका तथ्यात्मक प्रश्न, ठीक है, तथ्यात्मक प्रश्न है। और इसमें आपको बताना है कि रोलर को खींचने की अपेक्षा, सॉरी ढकेलने की अपेक्षा खींचना आसान होता है। तो ये क्वेश्चन आप देखिएगा। रेखीय संवेग संरक्षण का नियम, फिर उसके बाद बता दें एक कोणीय संवेग संरक्षण और रेखीय संवेग संरक्षण। रेखीय संवेग को किससे दर्शाते हैं, तो I think इसका भी होता है सिंबल शायद, बाकी आप लोग मिलाइएगा। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो बारहवां में है यहाँ पे न्यूटन के बल जो है उसकी परिभाषा दी दी है। तो न्यूटन बल की परिभाषा मतलब उसका जो मात्रक होता है वो न्यूटन बल। तो इसमें आपको डेफिनेशन बताना है एफ बराबर। अब यहाँ पे विस्थापन और दूरी में अंतर लिखिए, जो कि वीडियो मैं चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ पहले ही विस्थापन और दूरी में अंतर, तो आप लोग जाके देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चौदहवा, वैज्ञानिक विधि क्या है, इस विधि के विभिन्न चरणों की व्याख्या कीजिए। तो इसका पूरा सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, उसके लिए कुछ नहीं करना, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और जस्ट नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा। तो पंद्रहवा क्वेश्चन क्या है, तो इसका मैं क्वेश्चन अभी आपको आंसर बताती हूँ आगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ कारण स्पष्ट करने हैं, जैसे कि ये सब गति के नियम पर आधारित है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे तेज गाड़ी चलाने से अचानक नीचे उतरते यात्री क्यों गिर जाते हैं, उतरने पर यात्री क्यों गिर जाते हैं। फिर उसके बाद है पेड़ को, पेड़ के हिलने से उसके फल टूटकर क्यों गिर जाते हैं, तो गुरुत्वाकर्षण के कारण बंदूक की गोली चलने पर पीछे की ओर धक्का लगता है तो प्रतिक्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया होती है। उसके बाद पुणे से जल खींचते समय, तो यहाँ पे मेरे ख्याल से कुआं होना चाहिए, तो कुएँ से जल खींचते समय रस्सी का टूट जाना और हम पीछे की ओर हो जाते हैं, तो ये क्या है, तो ये सारे आपके नियम पर आधारित है, तीनों नियम गति के। उसके बाद अवकलन विधि, ठीक है, कलन लिखा गया है यहाँ पे, अवकलन विधि से आप क्या समझते हैं, एक समान त्वरित समीकरणों की स्थापना कीजिए, ठीक है, ये आप लोग देखिएगा। उसके बाद देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सत्रहवा, आवेश संरक्षण का नियम। तो जैसे ऊर्जा संरक्षण का नियम है वैसे ही सेम है आवेश संरक्षण का नियम। तो क्वेश्चन नंबर सत्रहवा करिएगा, सिद्धांत नियम में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन प्रश्न बैंक से लिए गए हैं class 11th 2020 वाली। तो उसमें आप लोग अगर, वैसे मैं पढ़ाती रहती हूँ तो मुझे थोड़ा ध्यान रहता है, अगर आप लोगों ने अभी पढ़ा नहीं है तो आपको पता नहीं है। उसके बाद भौतिकी का गणित से क्या संबंध है, चैप्टर वन का ही है। और लास्ट क्वेश्चन है बीस बार, विमीय समीकरण के चार उपयोग लिखिए, चार अंक के क्वेश्चन है। अब यहाँ पे सुनिए आप लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। सबसे पहले तो अगर आप में से कोई भी चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के वीडियोस आपको मिल जाएं। और इसके सॉल्यूशंस के लिए आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहीं सारे सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। बट उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में स्कूल ग्रुप्स में शेयर जरूर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और मैं आप लोगों के लिए सौ परसेंट सही सॉल्यूशन प्रोवाइड कराऊंगी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। और यही है आपका class 11th physics PDF, ठीक है, मतलब समझ सकते हैं आप लोग आपकी त्रैमासिक परीक्षा के लिए। बाकी जो अब ऑब्जेक्टिव रहेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। Thank you.